हेलो, स्वागत है आप सभी व्यूअर्स का मेरे YouTube channel learn with Pramendra Rawat में। आज हम सॉल्व करेंगे प्रैक्टिस सेट 27। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला भाग है सामान्य ज्ञान का और इसका पहला क्वेश्चन है, पुर्तगाली यात्री वास्को डी गामा का कालीकट आने पर भव्य स्वागत करने वाले भारतीय राजा का नाम बताइए। तो जब वास्को डी गामा भारत आए थे तो उस समय जो उनका स्वागत किया था वो किया था ऑप्शन नंबर सी जैमेरिन राजा ने। तो जो ये वास्को डी गामा थे ये आए थे चौदह सौ अट्ठानबे ईस्वी में कालीकट के तट पर। अगला प्रश्न है, 1971 के भारत पाक युद्ध के समय भारतीय सेना के जनरल कौन थे? तो 1971 में जब भारत और पाकिस्तान के मध्य युद्ध हुआ था तो उस समय जो जनरल थे वो थे option number A general Manekshaw. अगला प्रश्न है, बीएसएफ का पूरा नाम क्या है या बीएसएफ की फुल फॉर्म क्या है? तो बीएसएफ की फुल फॉर्म है सीमा सुरक्षा बल, option number A border security force. Next question है, बालाकोट स्थान किस देश में स्थित है? तो ये है आपका ऑप्शन नंबर बी पाकिस्तान में। अगला प्रश्न है, लोकसभा का पहला अध्यक्ष कौन था? तो लोकसभा का पहला अध्यक्ष था जेबी मावलंकर। अगला प्रश्न है, छत्रपति शिवाजी को हराने के लिए औरंगजेब ने निम्न में से किसको भेजा था? तो इन्होंने भेजा था राजा जय सिंह को। अगला प्रश्न है, आरंभिक बौद्ध साहित्य किस भाषा में रचे गए थे? तो आरंभिक जो बौद्ध साहित्य थे वो रचे गए थे पाली भाषा में। अगला प्रश्न है, भारत में लड़की लड़के की क्रमशः शादी की न्यूनतम आयु क्या है? तो इनकी जो न्यूनतम आयु है वो है 18 और 21 वर्ष। अगला प्रश्न है, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? तो सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश है ऑप्शन नंबर बी लद्दाख। किसकी दृष्टि से? क्षेत्रफल की। अगला प्रश्न है, संसार में सबसे पहली महिला प्रधानमंत्री किस देश की थी? तो संसार में जो सबसे पहली महिला प्रधानमंत्री थी वो थी श्रीलंका देश की और इनका नाम था श्री मावो श्री मावो भंडार नायके। क्या था? श्री मावो भंडार नायके। ये भी आपको साथ में याद रखना है। अगला प्रश्न है, भारत में वन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो ये है आपका ऑप्शन नंबर सी देहरादून में। अगला प्रश्न है, भारत में रेल के डिब्बे कहाँ बनाए जाते हैं? तो भारत में जो रेल के डिब्बे हैं वो बनते हैं कपूरथला और पेरम्बूर में। अगला प्रश्न है, जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? तो ये नारा दिया था आपका option number B Lal Bahadur Shastri ने। अगला प्रश्न है, बजरंग पुनिया किस खेल से संबंधित हैं? तो ये संबंधित है आपके ऑप्शन नंबर ए कुश्ती से। अगला प्रश्न है, आईएसआई एजेंसी किस देश से जुड़ी हुई है? तो आईएसआई एजेंसी जुड़ी हुई है आपकी ऑप्शन नंबर ए पाकिस्तान से। अगला भाग है सामान्य विज्ञान का और इसका पहला प्रश्न है, किसी स्वतंत्र रूप से गिरती हुई वस्तु की स्थितिज ऊर्जा सर्वाधिक कहाँ होगी? जो स्थितिज ऊर्जा होगी वो सर्वाधिक कहाँ पर होगी? तो जैसे ही हम वस्तु को फेंकेंगे यानी शुरुआत में, शुरुआत में जो है स्थितिज ऊर्जा सबसे ज़्यादा होगी। अगला प्रश्न है, जल में किस धातु की क्रिया करके हाइड्रोजन बनाई जा सकती है? तो जल में जो है सोडियम की क्रिया करके हाइड्रोजन गैस बनाई जा सकती है। ऑप्शन नंबर ए इसका एकदम सही है। अगला प्रश्न है, विद्युत घंटी में कौन सा चुंबक इस्तेमाल किया जाता है? तो विद्युत घंटी में इस्तेमाल किया जाता है ऑप्शन नंबर सी विद्युत चुंबक। इस बुक में जो है इसका आंसर डी दे रखा है जो कि गलत है। ऑप्शन नंबर सी एकदम सही आंसर होगा। अगला प्रश्न है, सूर्य ग्रहण कब होता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी जब चंद्रमा सूर्य और पृथ्वी के बीच से गुजर जाता है। जब चंद्रमा जो है सूर्य और पृथ्वी के बीच में आ जाता है। मान लो ये, ये सूर्य है और ये पृथ्वी है और यहाँ पे क्या आ गया? चंद्रमा। तो तब क्या होगा? सूर्य ग्रहण। अगला प्रश्न है, में से कौन सा उपकरण इंजन को ठंडा करता है? तो इनमें से ठंडा करता है ऑप्शन नंबर ए रेडिएटर। अगला प्रश्न है, शीत ऋतु के दिनों में हम मौसम, मौसम किस प्रकार का होने पर ज़्यादा ठंडा महसूस करते हैं? तो जब मौसम एकदम साफ रहता है तो उस टाइम पे क्या लगता है ज़्यादा, उस टाइम पे ज़्यादा ठंड लगती है। ऑप्शन नंबर ए इसका एकदम सही होगा। अगला प्रश्न है, मरीचिका प्रकाशीय दृष्टि भ्रम होने का मुख्य कारण क्या है? तो इसका जो मुख्य कारण होता है वो होता है आपका ऑप्शन नंबर बी प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन। जबकि इस बुक में इसका ऑप्शन गलत दे रखा है, इसमें सी दे रखा है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन। अगला प्रश्न है, सौर प्रणाली की खोज किसने की थी? तो सौर सौर प्रणाली की जो खोज की थी, ये की थी आपकी ऑप्शन नंबर सी कॉपरनिकस ने। अगला प्रश्न है, उन्नतोदर शीशे से बना हुआ प्रतिबिंब हमेशा होता है। तो ये प्रतिबिंब होता है आपका ऑप्शन नंबर बी अप्रतिबिंबित और सीधा। अगला प्रश्न है, कैल्शियम कार्बोनेट गर्म करने पर क्या उत्पन्न करता है? तो कैल्शियम कार्बोनेट गर्म करने पर option number C carbon dioxide उत्पन्न करता है। अगला प्रश्न है, आवर्त सारणी में रासायनिक तत्वों को उनकी परमाणु भार की बढ़ती हुई संख्या में किसने व्यवस्थित किया? तो ये व्यवस्थित किया था ऑप्शन नंबर ए मेंडलीफ ने। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा ईंधन के लिए उपयोग में आता है? तो option number C C four H ten जो है ईंधन के लिए उपयोग में आता है। और इसका जो ये जो रासायनिक सूत्र है, ये रासायनिक सूत्र है आपका ब्यूटेन का, ब्यूटेन का। अगला प्रश्न है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एवं धातु की अभिक्रिया से कौन सी गैस निकलेगी? तो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एवं धातु की अभिक्रिया से H2 यानी हाइड्रोजन गैस निकलती है। ऑप्शन नंबर ए इसका एकदम सही होगा। अगला प्रश्न है, उत्तल दर्पण का उपयोग किया जाता है। तो उत्तल दर्पण का उपयोग जो है, जो गार्ड ड्राइवर होते हैं उनकी जो बगल, उनकी सीट के बगल में जो दर्पण लगे होते हैं वो कैसे होते हैं? उत्तल दर्पण। ऑप्शन नंबर डी इसका एकदम सही होगा। अगला प्रश्न है, सोडियम का रासायनिक संकेत क्या है? तो सोडियम का रासायनिक संकेत है option number A N A. अगला प्रश्न है रीजनिंग का, मैगजीन संपादक, मैगजीन संबंधित है संपादक से, तो नाटक संबंधित होगा किससे? निर्देशक से। ऑप्शन नंबर ए इसका एकदम सही होगा। अगला प्रश्न है, सीरीज दे रखी है, तो इस सीरीज को आप खुद से करेंगे। वैसे इसमें जो लॉजिक है वो डबल हो रहा है, चार दूना आठ दूना सोलह दूना बत्तीस दूना चौंसठ। ऑप्शन नंबर ए इसका सही होगा। अगला प्रश्न है, टीना पूरब की ओर 45 किलोमीटर गाड़ी चलाती है, फिर दाईं मुड़ मुड़कर पैंसठ किलोमीटर चलाती है, फिर बाईं मुड़कर 33 किलोमीटर जाती है, उसका मुंह किस दिशा की ओर है? तो जैसे जैसे क्वेश्चन में बोला गया है वैसे वैसे हम लिखते चलते हैं। तो 45 किलोमीटर पूरब होता है राइट साइड में, 45 किलोमीटर चली पूरब की ओर, उसके बाद फिर दाएं मुड़ी, दाएं मीन्स नीचे मुड़ी और कितनी पैंसठ किलोमीटर चली, उसके बाद बाएं मुड़ी फिर बाएँ मुड़ी और 33 किलोमीटर चली। उसका मुंह किस दिशा में है? तो उसका मुंह कहाँ है? पूरब की ओर। ऑप्शन नंबर ए इधर को जा रही है, इस साइड को जा रही है, तो मुंह किधर होगा? पूरब की ओर। ऑप्शन नंबर ए इसका एकदम सही होगा। अगला प्रश्न है, माया ने कहा मेरी माता रंजीत के भाई की बहन है। माया की जो माता है, इसकी जो माँ है, वो रंजीत, माता रंजीत के भाई की बहन है। रंजीत है कोई और उसका कोई भाई है यहाँ पे और उसकी क्या है? बहन है। तो रंजीत का माया से क्या संबंध है? तो रंजीत क्या हो गए माया के? मामा। ऑप्शन नंबर ए इसका एकदम सही होगा। अगला प्रश्न है, डेलिब्रेशन को ये लिखा जाता है तो उसी भाषा में इसको क्या लिखेंगे? तो डेलिब्रेशन को जो है उल्टा कर दिया गया है पूरा, D E L E B R B E R A, तो इसको उल्टा कर दो। वाई टी, वाई टी एक इसमें है, एक इसमें है। वाई टी के बाद क्या है? आई, और आई इसमें है, तो ऑप्शन नंबर सी एकदम सही होगा। तो इस प्रैक्टिस सेट में बस इतना ही। Signing out.